भोजपुरी सुपरस्टार अरविंद अकेला कल्लू ने जैसे ही लंदन की धरती पर कदम रखा, उन्होंने सबसे पहली मुलाकात किसी और से नहीं बल्कि पवन सिंह से की। जी हाँ, पवन सिंह से पहली मुलाकात में अरविंद अकेला कल्लू ने बहुत सारी बातें की हैं। उनके साथ जो कंट्रोवर्सी घटी है उसके बारे में बताया। साथ ही अरविंद अकेला कल्लू खेसारी के फैंस के निशाने पर तब आए जब उन्होंने पवन सिंह की बड़ाई एक स्टेज शो के दौरान कर दी और तब से अरविंद अकेला कल्लू टारगेट किए जा रहे हैं लगातार खेसारी लाल यादव के फैंस द्वारा। आपको ये बता दें, ये पहला मौका नहीं है जब खेसारी लाल यादव के फैंस किसी ऐसे स्टार्स को टारगेट कर रहे हैं, या यूं कह लें कि भोजपुरी में ये पहला मौका नहीं है जब किसी एक्टर के खिलाफ आप बोलेंगे तो उसकी फ़ैन फॉलोइंग आपको लगातार सोशल मीडिया पर टारगेट करेगी। फिर उसके बाद अरविंद का वो विवादास्पद स्टेज शो जिसके बाद वो लगातार ट्रोलर्स के निशाने पर हैं। ये बात और है कि अरविंद ने इसके लिए माफ़ी भी मांगी। अब ऐसे में ट्रोलर्स को कहाँ सूझता है, वो तो उनके लिए माफ़ी भी ऐसा लग रहा है कि अरविंद दिखावा कर रहे हैं। अरविंद यहाँ सीना चीर कर तो नहीं दिखा सकते कि उनको कितनी गिल्ट है इस सब चीज़ों के लेकर। उन्होंने अपने इस लाइव में बहुत सारी चीज़ें क्लियर की थी। जब वो एक ही दिन में दो बार लाइव आए, उन्होंने ये कहा कि उन्होंने ये गाना अनुपमा यादव के लिए गाया है, लेकिन ट्रोलर्स का क्या है, ट्रोलर्स मानने वालों में से नहीं है। साथ ही लगातार बैक टू बैक खेसारी के भी टीम से और खुद खेसारी लाल यादव लाइव आकर अरविंद को बहुत कुछ कह चुके हैं, जिसकी वजह से ये जो विवाद है बड़ी तूल पकड़ता जा, जा रहा है। वैसे भी भोजपुरी में आए दिन जाति पर जिस तरह के विवाद होते हैं उसमें अच्छा खासा कैरियर लोगों का बर्बाद हो जाता है। तो इसलिए अगर आपका कोई भी स्टार इस तरह माफ़ी मांग रहा है तो उसकी गलती को समझते हुए माफ़ कर देना बेटर है, क्योंकि उसके और भी चीज़ों को याद किया जाए, क्योंकि उसने भोजपुरी में अच्छा खासा समय दिया है भोजपुरी इंडस्ट्री को। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।